जय हिंद। इस वीडियो में बात करेंगे MSPL steel और पावर लिमिटेड कंपनी के बारे में। पिछले एक सप्ताह से इस कंपनी के शेयर प्राइस में एक अच्छी खासी तेजी देखने को मिल रही है और इसके क्वार्टर फोर के रिजल्ट भी अच्छे आए हैं। तो हम लोग इस वीडियो में जानेंगे कि यह कंपनी कैसी है तथा जबकि इसके क्वार्टर फोर के रिजल्ट अच्छे आए हैं तो आगे इसके शेयर प्राइस में और क्या अच्छा मोमेंट हो सकता है, ताकि अगर हम लोग या कोई भी व्यक्ति इस कंपनी के शेयर होल्डर्स हैं तो उन्हें कोई अपॉर्चुनिटी मिस ना कर सकें वो, या कोई नया व्यक्ति अगर इसमें इन्वेस्टमेंट करना चाहता है तो उन्हें ज़्यादा देरी ना हो जाए। आइए वीडियो शुरू करते हैं और एक एक चीज़ पर विस्तार से बात करते हैं। हम लोग जानते हैं दोस्तों कि यह जो MSPL steel और पावर लिमिटेड कंपनी है, यह आयरन और स्टील के मैन्युफैक्चरिंग और सेल्स का काम करती है, यानी कि स्टील बनाती है और उसको बेचती है। लेकिन इसके अलावा यह कंपनी पावर जनरेशन से भी जुड़ी हुई है, यानी कि बिजली बनाने का भी कंपनी काम करती है, यानी कि एक ही कंपनी है, दो सेगमेंट में काम करती है। मार्केट कैप है चार सौ अड़तालीस करोड़ रुपया, यानी कि इसको माइक्रो स्मॉल कैप कंपनी हम लोग कह सकते हैं। और चूंकि दो दो सेगमेंट से कंपनी जुड़ी हुई है, दो दो क्षेत्रों में काम कर रही है, तो मार्केट कैप इतना बड़ा होना स्वाभाविक है, होगा है। शेयर प्राइस है ग्यारह रुपया साठ पैसा। जब मैं यह वीडियो बना रहा हूँ तब का प्राइस है, हो सकता है जब आप देखें तो प्राइस में थोड़ा उतार चढ़ाव हो गया रहो, तो उसके लिए आप चिंता नहीं कीजिएगा। देखिए आज के दिन इसमें लगभग डेढ़ परसेंट की तेज़ी देखने को मिली है और एक सप्ताह में भी इसमें एक अच्छी खासी तेज़ी पिछले एक सप्ताह से देखी जा रही है। तो कहीं ना कहीं जब इसमें तेज़ी देखने को मिल रही है तो ये एक अच्छा सिंबल है, मतलब इसको आप गुड सिंबल मान सकते हैं कि इसमें अब तेज़ी धड़धड़ा के आएगी। अब यहाँ समझिए, अगर आप ग्राफ में देखेंगे तो देखिए दस रुपये पचास पैसा इसका स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल है। बार बार यहीं पर आकर ये अपना सपोर्ट ले रहा है और यहाँ से ऊपर चला जा रहा है। यानी एक बात तो तय है कि दस रुपये पचास पैसा के नीचे इस कंपनी का शेयर प्राइस अभी मतलब निकट भविष्य में इससे नीचे नहीं आने जा रहा है। अगर जाएगा तो ऊपर ही जाएगा और ऊपर कितना ऊपर जा सकता है तो इसका जो रेजिस्टेंस लेवल है, पहला रेजिस्टेंस लेवल है बारह रुपये पचहत्तर पैसा और दूसरा रेजिस्टेंस लेवल तेरह रुपये नब्बे पैसा। अब जिस तरह से इसमें तेज़ी देखी जा रही है तो बहुत संभावना है कि अपने रेजिस्टेंस लेवल को टच कर ले, और अगर रेजिस्टेंस लेवल को पार कर लेता है तब यह अपने जो इसका हाई बनाया था जनवरी में अठारह रुपये के आसपास, वहाँ तक फिर आराम से पहुँच सकता है या उससे ऊपर भी पहुँच सकता है। तो जो लोग अगर ऊपरी लेवल पर बाई करके फंसे हुए हैं तो यहाँ तक जाने के बाद आप चाहें तो बेच के निकल सकते हैं, लेकिन जो लोग का नज़रिया लॉन्ग टर्म का है, हालांकि इस कंपनी में अगर आपका इन्वेस्टमेंट है तो आपको इसमें समय देना चाहिए, कोई शक की बात नहीं है, समय दीजिएगा तभी कंपनी आपको कमा के देगी। तो अगर आप ठहरना चाहते हैं तो बेशक समय दे सकते हैं, या अगर आप फंसे हुए और निकलना चाहते हैं तो यहाँ तक प्राइस जाने दीजिए, उसके बाद आराम से निकल जाइएगा। तो ये जितनी भी बातें मैंने अभी तक बताई वो टेक्निकल एनालिसिस के माध्यम से मैंने आपको बताया। अब हम लोग चलते हैं फंडामेंटल देखते हैं कि फंडामेंटली कंपनी कितना स्ट्रांग है और उसके बाद डिसाइड करेंगे कि आगे हमें इसमें क्या करना है। इस कंपनी का जो बुक वैल्यू है सोलह रुपया है। आप जानते हैं कि बुक वैल्यू किसी भी कंपनी का काफ़ी महत्वपूर्ण होता है और मैं अपने हर एक वीडियो में कहता हूं कि अगर पेनी स्टॉक है तो उसका बुक वैल्यू सामान्यतः एक दो रुपया है तब भी काफ़ी अच्छा है, लेकिन इसका बुक वैल्यू सोलह रुपया है, यानी कि इसके शेयर प्राइस से भी काफ़ी अधिक है। यह काफ़ी शानदार बात है कि बुक वैल्यू सोलह रुपया है और शेयर प्राइस इससे कम है, इसका मतलब अभी सस्ता मिल रहा है। तो अगर कोई नया व्यक्ति इसमें एंट्री लेना चाहता है तो उसके लिए तो भी शानदार मौका है। हालांकि शेयर प्राइस बुक वैल्यू से अधिक होना चाहिए, तब एज ए इन्वेस्टर हमें ज़्यादा फायदा होता है, हमें हमारे लिए ज़्यादा अच्छा होता है। और इसका रिटर्न ऑन इक्विटी और आर दोनों पॉजिटिव में है, यानी कि अगर आपका इसमें इन्वेस्टमेंट है तो कंपनी साल भर में कुछ ना कुछ आपके इन्वेस्टमेंट पर कमा कर देगी ही देगी। ये ऑपरेटर्स के भरोसे नहीं रहेगा कि ऑपरेटर्स जब चाहेंगे तो शेयर प्राइस बढ़ाएंगे तभी आप कमाएगा, इसमें ऐसी बात नहीं है। यहाँ समझिए, कंपनी के पास 826 करोड़ रुपए का कर्जा है। तो जैसा मैंने बताया कंपनी दो दो सेगमेंट में काम करती है, तो जब कंपनी काम करती है तो उनके ऊपर कर्जा होता है। लेकिन अच्छी बात यह है कि कंपनी का कर्जा क्वार्टर टू क्वार्टर कम हो रहा है, जैसा कि हर एक अच्छा स्टॉक का होता है। हालांकि इसके पास आप देखेंगे तो रिजर्व है, यानी कि फ्री कैश फ्लो, कैश पैसा है कंपनी के पास 233 करोड़ रुपया, तो इसलिए ज़्यादा कोई चिंता की बात नहीं है। क्वार्टर फोर के जो इसके नतीजे आए उसमें आप देखेंगे कंपनी का रेवेन्यू पाँच सौ नवासी करोड़ से बढ़कर 613 करोड़ हो गया है, यानी कि क्वार्टर थ्री में था पाँच सौ नवासी करोड़, क्वार्टर फोर में बढ़कर 613 करोड़ हो गया है। इसका मतलब ये हुआ कि कंपनी का जो बिजनेस है, जो व्यापार है, अच्छे से चल रहा है, इसकी सेल्स हो रहे हैं। और अगर बात करें प्रॉफिट की, तो देखिए प्रॉफिट था क्वार्टर थ्री में, प्रॉफिट नहीं था, लॉस था माइनस सात लाख का, लेकिन क्वार्टर फोर में इस माइनस सात लाख के लॉस को रिकवर करते हुए कंपनी प्रॉफिट में आई पंद्रह करोड़ का। सात लाख माइनस सात लाख से सीधे पंद्रह करोड़ के प्रॉफिट में आना काफ़ी शानदार बात है एक छोटी सी कंपनी के लिए। तो रिजल्ट अच्छे आए हैं और इसी के बदौलत कहीं ना कहीं कंपनी के शेयर प्राइस में एक अच्छा खासा मूवमेंट देखा जा रहा है। अगर होल्डिंग पैटर्न्स की बात करें तो कंपनी के इस कंपनी में प्रमोटर्स की हिस्सेदारी है इकतालीस पॉइंट छः दो प्रतिशत, जो कि ठीक ठाक है। और डी I I यानी कि हमारे देश के जो इंस्टीट्यूशंस होते हैं उनकी भी इसमें हिस्सेदारी है लगभग अठारह पॉइंट तीन आठ परसेंट के आसपास, यह भी ठीक है। और पब्लिक के पास लगभग चालीस परसेंट के आसपास इनकी हिस्सेदारी है। हालांकि देखिए यह जिस सेगमेंट में कंपनी काम करती है काफ़ी तगड़ा सेगमेंट है और इसका भविष्य आने वाले समय में है, क्योंकि देखिए भारत में स्टील, केमिकल, मेटल इस सब सेक्टर में काम करने वाली कंपनियां काफ़ी तेज़ी से ग्रो कर रही है और आने वाले समय में इनका डिमांड बढ़ेगा ही बढ़ेगा। तो जब डिमांड बढ़ेगा तो स्टॉक का प्राइस भी बढ़ेगा, इसलिए आपको इसमें समय देना चाहिए। फंडामेंटली भी कंपनी ठीक है, प्रमोटर्स भी भर भर के हैं, इंस्टीट्यूशंस की हिस्सेदारी भी है, तो क्या सोचना है, दिक्कत क्या है। कंपनी के ऊपर कर्जा भी उतना अधिक नहीं है कि कोई चिंता की बात है, कर्जा जो है वो कम हो ही रहा है, इसलिए अगर आपका इसमें इन्वेस्टमेंट है तो बेशक समय दीजिए। और कोई नया व्यक्ति इसमें एंट्री लेना चाहते हैं तो बेशक एक बार आर एस I check कर लीजिएगा और सही समय देखकर आप इसमें एंट्री ले सकते हैं, लेकिन आपका नजरिया लंबी अवधि का होना चाहिए। तो उम्मीद करता हूँ आप मेरी बातों को समझ पा रहे होंगे, वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। फिर भी मन में कोई सवाल है, कोई डाउट है, कोई शंका है तो हमसे comment में जरूर पूछिए। पर्सनली मुझसे जुड़कर बातें करना चाहते हैं तो मुझे Instagram पे फॉलो कर लीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। और शेयर बाजार से संबंधित तथा फाइनेंस के रेगुलर अपडेट चाहते हैं तो आप हमारे Telegram चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक धन्यवाद, शुक्रिया।